उत्तर प्रदेश की चित्रकूट जेल में शुक्रवार को कैदियों के वीच खोनी संगर्स हो गया इस संगर्स में पश्मी यूपी के कुख्यात अपरादी अंसु दिक्षित ने मुक्तार अंसारी के खास गुर्गे मिराजुद्दीन और भाई मिराज समेत दो कैदियों की गोली मार कर हत्या कर दी आपको बता दे कि मुकतार के बेहधी करीबी मिराजुदीन को बनारस जेल से चित्रकूट जेल भेजा गया था जानकारी के अनुसार चित्रकूट की जेल में कई राउंड गोलियां चली इसी वीच पूलिस ने तावर तोड गोलियां चलाने वाले अपराधी अन्सु दिख्षित को भी एंकाउंटर में मार गिराया बताया जा रहा है कि अपराधी अन्सु दिख्षित ने मिराज के अलावा चार अन्निकैदियों पर भी हमला किया था जिसमें दो की मौत हो गई चानकारी के अनुसार अपराधी अन्सु दिख्षित ने मुकीम काला नामक बदमांश को मारने की सुपारी ली थी और इसी घटना को अंजाम देने के लिए उसने चित्रकूट जेल में अपना ट्रांसफर करवाया था आपको बता दे कि मुक्तार के करेवी भाई मिराज उर्फ मिराज उद्दीन पर वारानसी पुलिस ने गैर कानूनी तरीके से असलाहा रखने और मुक्तार के कारोबार में साजेदारी होने के नाते तावर तोर कारवाय की थी वारानसी के कई थानों में भाई मिराज के खिलाब कई अपरादिक और संगीन मामले दर्ज हैं जिसको लेकर कुछ महिने पूर्व ही भाई मिराज ने थाने में आत्मसमर्बन कर दिया था मौकाईवारदात पर दो बंदियों को उसके द्वारा दोड़ी मारते ही इस पर हमारे द्वारा पुलिस द्वार चारो तरफ से गेरा बंदी के ही और कूप अब्लिक दिसका नाम बाद में आशुदिक्षित पता चाहिए उसको आत्मसमर्बन करने के बताए गया बार बार उ उप्त अब्युक्त पर फारी की जिससे उसको गोली बती है हम लोग स्वेम गटनास कर पर मौजूद है कि इल्ड यहां गई है उप्त अब्युक्तों में से जो मरे है उसमें एक का नाम लिकीम काला जो की शामली का रहने वाला था कि रूप में चिन्नित हुआ जिसके उप www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा ख़ब्रों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें